ये लगनव शहर जो अपनी नजाकत के लिए सारी दुन्या में मश्भूर है वही नजाकत इनके कामों में विदिखती है यहाँ पर कई ही लोग कलाई हैं जो आज विलुप्त होने के कागार पर है उसी में से एक लोग कला है मूर्ती कला छोटी मूर्तियां बनाने वाले कलाकार आईए जानते हैं इस बारे में कब से काम कर रही हैं? बच्पन से ये मिट्टी के खिलोने अपने छोटे आकार के लिए ही मशुहूर है मिट्टी के खिलोने बनाने वाले ये परंपरागत कलाकार है जिने कुमार जाती के नाम से ही जाना जाता है अब इस काम के गिने चुने ही कलाकार रह गए है ये जगह काले परवत के नाम से जानी जाती है बरसाथ के दिनों में इसमें पानी भर जाता है और गर्मी में सूखने पर जो मिट्टी इस तलाब में पाई जाती है वो मिट्टी के खिलोने बनाने के लिए कलाकार यहां से ले जाते हैं ये एक विशेश प्रकार की मिट्टी होती है जो सिर्फ यहीं मिलती है अब इस तलाप के जमीन पर भूमार्फया लोगों की नजर पड़ गई है और ये जमीन पर अवैद कबजा करने की कोशिश लगातार हो रही है इस मिट्टी के ना मिलने के कारण बहुत से कलाकार इन खिलोनों को बनाना ही छोड़ दिया है पहले आती थी काले पहार से अब नहीं मिलती है टड़ियन से आती थी ये कलाकारी परंपरागत है कलाकार की अगली पीड़ी इस काम को सीखना नहीं चाहती है क्योंकि इसमें उसे कोई आर्थिक फाइदा नजर नहीं आता है जुटे रहते हैं राती तो अगर देखा जा तो अगर तो लो मेहना नहीं मिलती है एच से अगर जाएदी बना लेता है वो खी अगरता सीखी नहीं राच्क नगलता है जो अंग्रेस लखनों आए तो उन्होंने ये सब देखके लखनों के लखनों के इसका ने पूला था जिसको अपना कि ले मौड़िंग के से पूर्स भी उने सुनु किया था कि ये ब्लू तुनाओ और लोग इसको सीथियां और आगे बढ़े लेकिन धीरे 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 जैसे समय बढ़ा और बहुत सारी चीजे आई उसमें जो है इसकला को देरे धीरे खतम भी होने लगी अगर बिटिस गौवर्मेंट इसकला को बचाने के लिए प्रयास किये थे तो हम क्यों नहीं कर सकते हैं आईए हम सब मिल करके इन लोगों के लिए बाजार तयार करें आएं हम मैं अजीर पहादुर लगनव से इंडियान हड के लिए झाल शार